Welcome back to clean news UP. चलिए देखते हैं uttar pradesh की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में बताना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही हमारे Facebook Page को भी फॉलो करें। Facebook Page का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। बेसिक शिक्षा परिषद 1 अप्रैल से नया सत्र, पाठ्य पुस्तकों के वितरण की तैयारी नहीं। बेसिक शिक्षा परिषद के स्कूल्स में 1 अप्रैल से शैक्षिक सत्र 2022-23 शुरू हो जाएगा, लेकिन विद्यार्थियों को निःशुल्क पाठ्य पुस्तकें वितरित कराने की तैयारी अभी तक शुरू नहीं की गई। ऐसे में विद्यार्थियों को अप्रैल में पाठ्य पुस्तकों का वितरण होना संभव नहीं लग रहा। उधर विद्यार्थियों को यूनिफॉर्म, जूता, मोजा, स्कूल बैग और स्वेटर की राशि का नकद भुगतान किया जाएगा या सामग्री खरीद कर वितरित की जाएगी, इस पर भी अभी निर्णय नहीं हुआ है। सूत्रों के मुताबिक नई सरकार के रुख पर इसका निर्णय किया जाएगा। परिषदीय स्कूल्स में 1.80 करोड़ विद्यार्थियों को निःशुल्क पाठ्यपुस्तकों का वितरण किया जाता है। Gorakhpur में voters के लिए ऑफर, उंगली पर लगी स्याही दिखा डॉक्टर से मुफ्त पाएं इलाज। चुनाव में मतदान प्रतिशत बढ़ाने के लिहाज से लोगों को प्रेरित करने के लिए Gorakhpur में आईएमए ने पहल की है। मतदान करने वाले लोग शहर के विशेषज्ञ डॉक्टर से एक दिन मुफ्त इलाज करा सकेंगे। उंगली पर लगी स्याही दिखाकर और निःशुल्क पर्चा बनवाकर ये लाभ उठा सकेंगे। 6 मार्च को सीतापुर आई हॉस्पिटल में इसके लिए शिविर का आयोजन होगा। आईएमए अध्यक्ष डॉक्टर शिवशंकर शाही ने अपील की है कि अधिक से अधिक मतदान कर प्रदेश में Gorakhpur का नाम रोशन करें। आईएमए के मीडिया प्रभारी डॉक्टर इमरान अख्तर ने बताया कि मतदान करने वाले लोगों का प्राथमिकता के आधार पर इलाज किया जाएगा। अब काटे जाएंगे लाखों बिजली के कनेक्शन, कहीं आपका नाम भी इस लिस्ट में तो नहीं। दिल्ली से सटे गाजियाबाद में विद्युत निगम लगातार बिजली बिल की वसूली करने में जुटा हुआ है। विभाग के कई बार नोटिस दिए जाने के बाद भी लोग इसे गंभीरता से नहीं ले रहे, जिसे देखते हुए अब मुख्य अभियंता ने जिले में करीब 300 करोड़ रुपए से अधिक बिजली के बिल की बकाया धनराशि वसूलने के लिए विशेष बकायेदारों के यहां पहुंचकर कनेक्शन काटने का कार्य करेगी। गाजियाबाद बिजली विभाग के मुख्य अभियंता एस के पुरवार ने बताया कि विद्युत निगम बकायेदारों को बकाया बिल जमा कराने के लिए नोटिस के माध्यम से लगातार जागरूक कर रहा है। 15 मार्च से शुरू होगी UP Rajarshi Tandon मुक्त विश्वविद्यालय की परीक्षाएं। 130 परीक्षा केंद्रों पर 60,000 शिक्षार्थी देंगे परीक्षा। शुरू होने वाली परीक्षा को लेकर Uttar Pradesh Rajarshi Tandon मुक्त विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर सीमा सिंह ने बताया कि प्रदेश में लगभग 130 परीक्षा केंद्रों पर 60,000 शिक्षार्थी परीक्षा देंगे। जेलबंदी परीक्षार्थी प्रदेश के विभिन्न जेलों में बनाए जा रहे परीक्षा केंद्रों में ही परीक्षा देंगे। कुलपति प्रोफेसर सिंह ने बताया कि 15 मार्च से 23 मार्च तक 3 पालियों में सुबह 7 से 10 बजे तक प्रथम पाली, दोपहर 11 बजे से दोपहर 2 बजे तक द्वितीय पाली और 3 बजे से सायं 6 बजे तक तृतीय पाली में प्रमाण पत्र, डिप्लोमा व स्नातकोत्तर डिप्लोमा आदि कार्यक्रमों की परीक्षा का आयोजन किया गया है।
कानपुर से उत्तराखंड के लिए शुरू हो रही एयर सर्विस, कुछ ही घंटों में लंबी दूरी होगी पूरी। uttar pradesh के साथ ही उत्तराखंड के लोगों के लिए भी राहत भरी खबर है। कानपुर से उत्तराखंड आने जाने के लिए लोगों को अब ट्रेन का इंतजार नहीं करना पड़ेगा। अब कुछ ही घंटों में लोग कानपुर से उत्तराखंड की लंबी दूरी तय कर सकेंगे। कुछ ही घंटों में कानपुर से हवाई मार्ग से पहाड़ी राज्य में पहुंचना आसान हो जाएगा। दरअसल कानपुर से उत्तराखंड हवाई मार्ग से जुड़ने जा रहा है। दिल्ली पतंगपुर कानपुर के लिए इसी माह विमान उड़ान भरेगा। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने इसकी अनुमति दी है। हालांकि फिलहाल विमानन कंपनीज इसे ग्रीष्मकालीन शेड्यूल में शामिल कर रही हैं। यूपी की रैली में ऑपरेशन गंगा पर पीएम modi बोले, देश की बढ़ती ताकत का ही नतीजा। पीएम नरेंद्र modi ने एक बार फिर से uttar pradesh की चुनावी रैली में यूक्रेन रूस संकट का जिक्र किया। पीएम modi ने बुधवार को सोनभद्र की रैली में ऑपरेशन गंगा को लेकर कहा कि ये देश का बढ़ता सामर्थ्य है कि यूक्रेन में फंसे भारतीयों को निकालने के लिए इतना बड़ा अभियान चलाया जा रहा है। पीएम modi ने यह भी कहा कि भारत को और ताकतवर बनाने के लिए आत्मनिर्भर बनना होगा, लेकिन परिवारवादी इसका मजाक उड़ाते हैं। पीएम modi ने कहा, आज दुनिया में जो हालात बने हैं वो आप देख रहे हैं। ये भारत का बढ़ता सामर्थ्य ही है कि हम यूक्रेन में फंसे हमारे देश के नागरिकों को सुरक्षित निकालने के लिए इतना बड़ा अभियान चला रहे हैं। यूपी के कानपुर समेत आसपास के जिलों में बूंदाबांदी के आसार, मौसम विभाग ने की ये भविष्यवाणी। दक्षिण पूर्वी बंगाल की खाड़ी और दक्षिण अंडमान सागर के ऊपर बने निम्न दबाव का क्षेत्र बनने की वजह से 3 से 5 मार्च के बीच प्रदेश के पश्चिमी और पूर्वी क्षेत्रों में बूंदाबांदी होने की संभावना है। मध्य क्षेत्र के कानपुर सहित औरैया, इटावा में भी इसका असर देखने को मिल सकता है। चंद्रशेखर आजाद कृषि और प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय स्थित मौसम विभाग के अनुसार पश्चिमी विक्षोभ का असर वर्तमान में उत्तर पाकिस्तान के ऊपर बना हुआ है। 2 मार्च से ये पश्चिमी हिमालय के क्षेत्रों में सक्रिय होगा। आज प्रयागराज की हंडिया विधानसभा के एक बूथ पर होगा दोबारा मतदान। प्रयागराज जिले की हंडिया विधानसभा सीट के मानिकपुर स्थित प्राथमिक विद्यालय में बने बूथ नंबर 311 पर आज 3 मार्च को दोबारा मतदान होगा। यहां 27 फरवरी को हुए मतदान के बाद जरूरी दस्तावेज गायब हो गए थे। जिला निर्वाचन अधिकारी की ओर से संबंधित पोलिंग अधिकारियों के खिलाफ सोमवार को ही प्रयागराज में मुकदमा कायम करा दिया गया था और आयोग को पूरे मामले की रिपोर्ट भेज दी गई थी। अब आयोग ने उक्त बूथ पर दोबारा मतदान करने का फैसला किया है। मैनपुरी के करहल के बाद ये दूसरी जगह है जहां दोबारा मतदान कराया जाएगा। ये लोग नहीं बनेंगे मतगणना एजेंट। आगरा में पास के लिए 4 से 7 मार्च तक जमा होंगे आवेदन। मंत्री, विधायक, सांसद, ब्लॉक प्रमुख व सुरक्षा प्राप्त कोई भी व्यक्ति मतगणना में किसी प्रत्याशी का अभिकर्ता नहीं बन सकता। अभिकर्ता बनने के लिए 4 से 7 मार्च तक रिटर्निंग ऑफिसर कार्यालय में आवेदन जमा होंगे। बिना पास किसी को प्रवेश नहीं मिलेगा। आगरा जिले में 10 मार्च को सुबह 8 बजे से मतगणना होगी। जिला निर्वाचन अधिकारी और डीएम प्रभु एन सिंह ने बताया कि पहली बार 5 स्थानों पर मतगणना होगी। एतमादपुर ग्रामीण के अलावा छावनी उत्तर व दक्षिण विधानसभा क्षेत्र के वोटों की गिनती शाहदरा स्थित गल्ला मंडी परिसर में होगी।
ओवैसी जब तक जिंदा रहेगा तुम्हारी नींद हराम करता रहेगा, आजमगढ़ में एआईएमआईएम प्रमुख की हुंकार। यूपी विधानसभा चुनाव के सियासी रण में अकेले उतरे एआईएमआईएम प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने बुधवार को आजमगढ़ में भाजपा और सपा समेत विपक्ष पर हमला बोला। कहा कि मेरी लड़ाई संविधान को बचाने की लड़ाई है, जो मैं लड़ता रहूंगा। जहां भी संविधान और बाबा साहब अंबेडकर के सिद्धांतों को बचाने के लिए मुझे आवाज लगाई जाएगी, मैं वहां खड़ा नजर आऊंगा। ओवैसी जब तक जिंदा रहेगा तुम्हारी नींद हराम करता रहेगा। वो कहते हैं कि हम भड़काऊ भाषण देते हैं, जबकि हमने मुख्यमंत्री से बात करके अपने क्षेत्र के मंदिरों में निर्माण के लिए 20 करोड़ रुपए दिलाए। Gorakhpur बस्ती मंडल में yogi सरकार के पांच मंत्रियों और स्वामी प्रसाद मौर्य की साख दांव पर। यूपी विधानसभा चुनाव 2022 के लिए छठे चरण के मतदान में Gorakhpur और बस्ती मंडल में yogi सरकार के पांच मंत्रियों की साख दांव पर लगी। आज यूपी के 10 जिलों में जिन सत्तावन सीट्स के लिए मतदान होना है, उनमें इन दोनों मंडलों की इकतालीस सीटें शामिल हैं। इन सीटों पर कांटे की लड़ाई बताई जा रही है। सीएम yogi आदित्यनाथ के मंत्रिमंडल में इन दोनों मंडल से कुल छह विधायक मंत्री बने। प्रदेश के श्रम मंत्री स्वामी प्रसाद कुशीनगर की पडरौना सीट से विधायक थे, लेकिन मौर्य भाजपा को छोड़कर इस बार फिलहाल फाजिल नगर से सपा के टिकट से प्रत्याशी हैं। अमित शाह बोले, अखिलेश ढीले गेंदबाज, भाजपा लगाएगी जीत का चौका। समाजवादी पार्टी पर जाति धर्म की राजनीति करने का आरोप लगाते हुए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने बुधवार को कहा कि भारतीय जनता पार्टी मौजूदा विधानसभा चुनाव में जीत का चौका लगाने के लिए तैयार है। केराकत सीट पर एक चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए अमित शाह ने कहा कि सपा अध्यक्ष akhilesh yadav लूज गेंदबाज हैं। उन्होंने फुल टॉस गेंद डाली है, भाजपा को इस बार जीत का चौका लगाना होगा। उन्होंने कहा कि अखिलेश की एक आंख से जाति दिखाई देती है तो दूसरी से दूसरा धर्म दिखाई देता है। आप क्या चाहते हैं, आजम, अतीक और मुख्तार जैसे लोग जेल में रहें या फिर बेल पे रहें? ड्राइविंग लाइसेंस का नया नियम, अब डीएल के लिए ड्राइविंग टेस्ट जरूरी नहीं। केंद्र सरकार ने ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने के नियमों को अब बेहद आसान बना दिया। दरअसल सरकार ने ड्राइविंग लाइसेंस को लेकर नए नियम बना दिए। इन नए नियमों को बनाने के साथ ही कई पुराने नियमों को समाप्त कर दिया गया। इन नए नियमों के तहत अब किसी भी व्यक्ति को ड्राइविंग लाइसेंस के लिए रीजनल ट्रांसपोर्ट ऑफिस यानी आरटीओ के चक्कर लगाने की जरूरत नहीं पड़ती। इतना ही नहीं, सरकार ने जहां ड्राइविंग लाइसेंस के नियमों में तो फेरबदल किया है, इसी के साथ ही ट्रेनिंग सेंटर्स को लेकर सड़क और परिवहन मंत्रालय की ओर से कुछ गाइडलाइंस और शर्तें भी बना दी गई हैं। नए वेज कोड को लागू करने के लिए modi सरकार कंपनीज के एचआर प्रमुखों से कर रही है बातचीत। श्रम मंत्रालय वेज कोड पर चिंताओं को दूर करने के लिए सभी क्षेत्रों के एचआर के साथ चर्चा कर रहा है। श्रम और रोजगार मंत्री भूपेंद्र यादव ने इकोनॉमिक्स टाइम्स को दिए एक साक्षात्कार में बताया कि नियमों के मौजूदा ढांचे में बदलाव किए बिना मुद्दों को नियमों के माध्यम से लागू किया जाएगा। मंत्री ने कहा कि श्रम संहिता को जल्द से जल्द लागू किया जाएगा। लगभग 26 राज्यों ने वेतन संहिता पर नियम अधिसूचित किए और सभी राज्य सभी चार संहिताओं पर नियमों को अधिसूचित करने पर काम कर रहे हैं। हमने सामाजिक सुरक्षा संहिता को आंशिक रूप से लागू किया, लेकिन हम चारों को व्यापक रूप से एक साथ देखना चाहते हैं।
ड्राइविंग लाइसेंस के बिना भी चला पाएंगे वाहन, ट्रैफिक पुलिस नहीं काटेगी चालान। ड्राइविंग लाइसेंस न होने पर अब आपका चालान ट्रैफिक पुलिस नहीं काट पाएगी। दरअसल इस खबर का फायदा उन लोगों को होने वाला है जो ड्राइविंग करते हैं। ट्रैफिक नियमों को लेकर हम आपको सलाह देते हैं कि हमेशा उनका पालन करें। ऐसा करना आपके और सड़क पर चलने वाले अन्य लोगों के लिए बेहद जरूरी है। ऐसा ना करने से आपको बड़ा नुकसान हो सकता है। वाहन चालक यातायात पुलिस और परिवहन विभाग के द्वारा पूछे जाने पर डिजी लॉकर प्लेटफॉर्म या एम परिवहन मोबाइल ऐप में डिजिटल रूप में रखे इन दस्तावेजों को दिखा सकते हैं। डिजी लॉकर में डॉक्यूमेंट सेव रखने का सबसे बड़ा फायदा यह है कि आपको अपने साथ अपने किसी भी डॉक्यूमेंट की हार्ड कॉपी रखने की जरूरत नहीं है। सोलर पंप पर 90 परसेंट सब्सिडी का ऑफर। केंद्र सरकार द्वारा संचालित पीएम कुसुम योजना के तहत किसानों को सोलर पंप लगाने पर 90 परसेंट तक की सब्सिडी दी जा रही है। किसान प्रधानमंत्री कुसुम योजना के लिए आवेदन करके सब्सिडी का लाभ ले सकेंगे। साथ ही आपको बता दें कि बंजर जमीन का इस्तेमाल भी किया जा सकता है। इस योजना का लाभ देश के सभी किसान उठा सकेंगे और सोलर पंप लगाकर आसानी से अपनी जमीन की सिंचाई कर सकेंगे। इस पीएम कुसुम योजना के तहत किसानों को सब्सिडी पर सोलर पैनल मिलते हैं, जिससे वे बिजली पैदा कर सकते हैं। वे अपने जरूरत की सौर ऊर्जा का उपयोग करके बाकी को बेचकर अतिरिक्त आय भी अर्जित कर सकते हैं। खेती की तकनीकी जानकारी के लिए इस मेले में आए किसान। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान पूसा के द्वारा प्रत्येक वर्ष आयोजित होने वाले कृषि मेले के लिए इस वर्ष की तारीखों का ऐलान कर दिया गया है। नई दिल्ली में आयोजित होने वाले इस कृषि मेले का इंतजार देश भर के किसानों को रहता है। इस वर्ष आयोजित होने वाले इस कृषि विज्ञान मेले में किसानों को स्मार्ट खेती, हाइड्रोपोनिक खेती, ड्रोन तकनीक, विश्वविद्यालय के द्वारा विकसित फसलों के उन्नत बीज और जैविक खेती जैसे आधुनिक विषयों पर जानकारी दी जाएगी। साथ ही उनकी समस्याओं का समाधान भी किया जाएगा। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान पूसा के द्वारा इस मेले का आयोजन नई दिल्ली में 9 मार्च से 11 मार्च के दौरान किया जाएगा। एलआईसी दसवीं बारहवीं के छात्रों को देगा बीस हजार की स्कॉलरशिप। एलआईसी कंपनी के बारे में सभी ने सुना होगा। एलआईसी हमारे देश की सबसे बड़ी इंश्योरेंस कंपनीज में से एक है। एलआईसी कंपनी दसवीं और बारहवीं पास छात्रों को स्कॉलरशिप देगा। एलआईसी दसवीं और बारहवीं पास स्टूडेंट्स को बीस हजार रुपए की स्कॉलरशिप देगा। एलआईसी स्कॉलरशिप स्कीम का सबसे बड़ा फायदा यह है कि स्कॉलरशिप उन स्टूडेंट्स को दी जाएगी जो किसी सरकारी या प्राइवेट स्कूल में पढ़ रहे हैं। इस योजना के पात्र छात्रों को बीस हजार रुपए की एक मुश्त राशि दी जाएगी। ये राशि तीन किश्तों में दी जाएगी। विशेष श्रेणी की छात्राओं को जो बारहवीं कक्षा में पढ़ रही हैं, उन्हें हैंडलिंग स्कॉलरशिप के अलावा दस हजार रुपए की अतिरिक्त छात्रवृत्ति राशि दी जाएगी। इस एलआईसी छात्रवृत्ति योजना का लाभ लेने वाले छात्रों की स्कूल में पिछहत्तर प्रतिशत से अधिक उपस्थिति होनी चाहिए और वे इस योजना के लिए पात्र होते हैं। बैंक ऑफ इंडिया का फेस्टिव ऑफर, इकतीस मार्च तक होम लोन, कार लोन पर प्रोसेसिंग फीस पूरी तरह से माफ। अगर आप इस होली घर या कार खरीदने की प्लानिंग कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत अच्छी खबर है। बैंक ऑफ इंडिया इकतीस मार्च दो तक होम लोन और व्हीकल लोन पर कोई प्रोसेसिंग फीस नहीं लेगा। बैंक की आधिकारिक वेबसाइट पर उपलब्ध जानकारी के मुताबिक फेस्टिवल के चलते प्रोसेसिंग फीस माफी को इकतीस मार्च तक लागू किया गया है, यानी इस दौरान होम लोन और व्हीकल लोन पर ग्राहकों को प्रोसेसिंग फी नहीं देनी पड़ेगी। बता दें कि प्रोसेसिंग फीस माफ कर देने से होम लोन और कार लेने वालों में उत्साह बढ़ेगा। बता दें कि बैंक होम लोन छह दशमलव पाँच शून्य प्रतिशत तक का ब्याज दे रहा है और कार लोन पर छह दशमलव पिचासी फीसदी तक का ब्याज दे रहा है। रेल यात्रियों के लिए खुशखबरी, रेलवे ने फिर बहाल की कैंसिल ट्रेनें। ट्रेन में यात्रा करने वालों के लिए बेहद राहत वाली खबर है। बता दें कि ये सभी वो ट्रेन हैं जिन्हें कोहरे के कारण रद्द कर दिया गया था। ऐसी ट्रेन दोबारा से पटरी पर दौड़ने लगेंगी। अब इन सभी ट्रेन में से कई प्रमुख ट्रेन का परिचालन दोबारा से शुरू कर दिया गया है, जिसके बाद ट्रेन में यात्रा करने वाले यात्रियों को बड़ी राहत मिलेगी। टोल प्लाजा पर लगी सौ मीटर लंबी लाइन तो नहीं भरना होगा टैक्स, जाने एनएचएआई का ये नियम। टोल प्लाजा वाहनों की लंबी कतार कम करने के लिए नेशनल हाईवे अथॉरिटी ने टोल प्लाजा ऑपरेटर्स की जवाबदेही तय करते हुए नियम लागू किया, जिससे वाहन चालकों को फायदा होगा। एनएचएआई की गाइडलाइन के तहत पीक समय में भी फास्टैग होने के बावजूद टोल प्लाजा पर किसी भी वाहन को 10 सेकंड से ज्यादा का वक्त नहीं लगना चाहिए। अगर ऐसा होता है और वाहनों की 100 मीटर से लंबी लाइन लगी है तो ऐसी स्थिति में वाहनों को बिना टोल टैक्स वसूले जाने देना होगा। दस मार्च की बुकिंग शर्तों के साथ ले रहे ट्रांसपोर्टर, सता रहा ये डर। रूस यूक्रेन युद्ध के चलते कच्चे तेल की कीमतों में बढ़ोतरी और विरोधी दलों के द्वारा 10 मार्च के बाद पेट्रोलियम पदार्थों की कीमतों में उछाल की आशंका को देखते हुए ट्रांसपोर्टर सहमे हुए हैं। यही वजह है कि 10 मार्च के बाद के दिनों के लिए माल की सशर्त बुकिंग सशर्त कर रहे हैं। ट्रांसपोर्टर शर्त रख रहे हैं कि अचानक डीजल की कीमतें बढ़ी तो माल भाड़ा भी बढ़ा कर देना होगा। बारहवीं पास हैं तो यहाँ करें आवेदन। भारत सरकार के इन विभागों में निकली चार हजार से अधिक पदों पर भर्तियां। भारत सरकार में नौकरी की इच्छा रखने वाले उम्मीदवारों के लिए अच्छी खबर है। कर्मचारी चयन आयोग भारत सरकार के तहत विभिन्न मंत्रालयों, विभागों और कार्यालयों के लिए उम्मीदवारों की भर्ती निकाली गई है। आधिकारिक नोटिफिकेशन के अनुसार आवेदन करने की अंतिम तिथि 7 मार्च 2022 तक है। जिन उम्मीदवारों ने अब तक आवेदन नहीं किया वे जल्द से जल्द आवेदन कर लें, क्योंकि आवेदन के लिए सिर्फ चार दिन बचे हैं। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार जो इन पदों के लिए आवेदन करना चाहते हैं वे एसएससी की आधिकारिक वेबसाइट ssc.nic.in पर जाकर अप्लाई कर सकते हैं। नीट परीक्षा देने के बाद ही विदेश में कर सकते हैं एमबीबीएस, वापस आने के बाद नेक्स्ट परीक्षा भी जरूरी। रूस और यूक्रेन के बीच लड़ाई में हजारों भारतीय छात्र फंसे हैं। चिकित्सकीय शिक्षा लेने यूक्रेन गए इन छात्रों में अधिकांश एमबीबीएस पाठ्यक्रम के पहले और दूसरे वर्ष के छात्र हैं, जो साल 2020 और 21 के दौरान नीट परीक्षा पास करने के बाद यूक्रेन में एडमिशन मिला। इन छात्रों की वतन वापसी को लेकर हर कोई चिंतित है। ऐसे में कई लोग इंटरनेट पर ये तलाश रहे हैं कि आखिर यूक्रेन में छात्र चिकित्सकीय पढ़ाई करने के लिए क्यों जा रहे हैं, क्या इसके पीछे फीस भारत की तुलना में कम है या फिर वहां पढ़ाई सामान्य है। नए नियमों के अनुसार भारत या फिर विदेश के किसी भी मेडिकल कॉलेज में प्रवेश लेने के लिए नीट परीक्षा पास करना जरूरी है। यूक्रेन, रूस, चीन सहित कई देशों में नीट परीक्षा पास करने वालों को ही एमबीबीएस में एडमिशन मिलता है।
इसके बाद जब उक्त छात्र एमबीबीएस पूरा करने के बाद वापस भारत आता है तो उसे नेक्स्ट परीक्षा देनी होती है। इसके बाद ही उसे लाइसेंस प्राप्त होता है। वायु शक्ति में दम दिखाएंगे 148 लड़ाकू विमान, पहली बार राफेल भी लेंगे हिस्सा। भारतीय वायुसेना के कुल 148 विमान 7 मार्च को जैसलमेर के पोखरण रेंज में होने वाले अभ्यास वायु शक्ति में अपनी क्षमताओं का प्रदर्शन करेंगे। एक वरिष्ठ अधिकारी ने बुधवार को ये जानकारी दी। राफेल विमान पहली बार इस अभ्यास में भाग लेंगे। आईएएफ अधिकारी ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र modi मुख्य अतिथि होंगे। तो ये थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।